अस्सलाम वालेकुम, welcome to mathematics with codanics। इस लेक्चर में हम देखेंगे कि linear combination of a vector space क्या होता है। देखते हैं जी definition. According to definition, let V be a vector space over field F। V कोई वेक्टर स्पेस है फील्ड F पे and V1 V2 V3 up to so on Vn belongs to V। V1 V2 V3 up to so on Vn तक एलिमेंट्स हैं वेक्टर स्पेस V के। Any vector of the form a1 v1 a2 v2 a3 v3 up to so on an vn, जो वेक्टर इस फॉर्म में होगा where ai belongs to F। Ai क्या है? फील्ड से बिलोंग करने वाले स्केलर एलिमेंट्स हैं और i किसको डिनोट कर रहा है कि i जो है वो आपके स्केलर नंबर्स को शो कर रहा है कि वो 1 से लेके n number तक हो सकते हैं, is called linear combination. इसका मतलब ये है कि कोई भी वेक्टर स्पेस V जो कि फील्ड F पे हो, उसमें जो वेक्टर के एलिमेंट्स होते हैं उनकी ऐसी फॉर्म के वो किसी स्केलर नंबर के साथ मल्टीप्लाई करके इस फॉर्म में लिखे गए हों, तो वो स्केलर मल्टीपल जो होते हैं उनको कंबाइन करके जब लिखा जाएगा तो वो उस वेक्टर के लीनियर कॉम्बिनेशंस कहलाएंगे। A जो है वो फील्ड से बिलोंग करता है, V1 V2 V3 जो है ये आपके वेक्टर स्पेस के एलिमेंट्स हैं। जब वेक्टर स्पेस के एलिमेंट्स को फील्ड के जो एलिमेंट्स हैं उनके साथ स्केलर मल्टीपल करके लिखा जाएगा तो अगर तो उन सब का आंसर जो है वो एक वेक्टर की फॉर्म देगा जो कि वेक्टर स्पेस है, मतलब उसका आंसर भी वेक्टर स्पेस से ही बिलोंग करेगा। इस फॉर्म का जो हमारे पास एक स्ट्रक्चर बनेगा वेक्टर का, वो हमारा Linear Combination कहलाएगा। अब इसकी एग्जांपल आप इस तरीके से ले सकते हैं। Let's suppose एक हमारे पास वेक्टर स्पेस है जिसमें एलिमेंट्स हैं V1, V2, V3, V4, V5 और Vn तक हमारे पास वेक्टर्स जो हैं वेक्टर स्पेस के एलिमेंट्स मौजूद हैं। हमारे पास एक फील्ड है F, इसमें स्केलर एलिमेंट्स लगा ले, A1 है, A2 है, A3 है, An तक है। अब अगर तो इन फील्ड के जो एलिमेंट्स हैं स्केलर एलिमेंट्स, इनको इनके साथ हम वेक्टर स्पेस के एलिमेंट्स के साथ मल्टीप्लाई करें तो ये आएगा A1 V1, A2 V2, A3 V3। तो जितने भी पॉसिबल ये इस तरह के स्केलर और वेक्टर एलिमेंट्स का मल्टीपल होंगे वो हमारे Linear Combination कब कहलाएंगे, जब इनको आपस में मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आता हो वो भी हमारा वेक्टर स्पेस से बिलोंग करता होगा, तो वो हमारे जो पॉसिबल मल्टीपल्स होंगे उनको हम लीनियर कॉम्बिनेशंस बोलेंगे। अब हम इसकी एग्जांपल से जो है वजाहत करते हैं। एग्जांपल है हमारे पास कि V एक वेक्टर स्पेस है जो आपको एलिमेंट्स दे दिए उसने 1 2 1 एंड 5। ये R3 का जो है वेक्टर स्पेस है, मतलब ये तीन एंट्रीज वाला वेक्टर स्पेस है। V1 जो है वो उसका जो वेक्टर स्पेस का एलिमेंट वो बता दिए, वो एक एलिमेंट है 1 2 1, V2 जो है 1 0 2 है और V3 जो है 1 1 0 है। अब शो ये करना है कि ये जो वेक्टर के एलिमेंट्स हैं ये Linear Combination है V का, V vector का। अब वेक्टर के एलिमेंट्स Linear Combination किस सूरत में होंगे, जब हम वेक्टर्स को स्केलर के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब a1 को v1 के साथ प्लस a2 को v2 के साथ प्लस a3 को v3 के साथ जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा किसके इक्वल आएगा, v vector के इक्वल आएगा। अब v vector के इक्वल आने के लिए अब हमारे पास a1 नहीं है, हम a1 as it is लिख देंगे। v1 क्या है 1 2 1 प्लस a2, v2 के एलिमेंट्स हैं 1 0 and 2 plus a3, v3 के एलिमेंट्स क्या हैं 1 1 and 0, that must be equal to v, v के एलिमेंट्स हैं 2 1 and 5। अब हम इसको इक्वेशन फॉर्म में लिख लेते हैं, मतलब a1 a2 a3 equal to a1 को 1 के साथ मल्टीप्लाई किया तो 1 a1 आ गया, प्लस a2 को 1 के साथ मल्टीप्लाई किया 1 a2 plus a3 को 1 के साथ मल्टीप्लाई किया 1 a3 equal to 2 आ गया। a1 को सेकंड इक्वेशन के लिए मल्टीप्लाई किया 2 के साथ तो आ गया 2a1 plus a2 को 0 के साथ मल्टीप्लाई किया 0a2 plus a3 को 1 के साथ मल्टीप्लाई किया 1a3, ये किसके इक्वल आ गया 1 के। a1 को 1 के साथ मल्टीप्लाई किया 1a1 plus a2 को 2 के साथ मल्टीप्लाई किया 2a2 plus a3 को 0 के साथ मल्टीप्लाई किया 0a3 equal किसके आना चाहिए ये 5 के। अब ये है हमारे पास इक्वेशन फॉर्म में। अब अगर मैं इक्वेशन फॉर्म से इसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिखूं तो ये क्या आएगा 1 1 1, क्योंकि कोफिशिएंट्स आते हैं, 2 0 1 1 2 0, ये आ गया जी हमारे पास कोफिशिएंट्स का मैट्रिक्स। इधर वेरिएबल्स का मैट्रिक्स आ जाएगा जिसको हम Scalars बोलते हैं, a1 a2 and a3। इधर आ जाएगा हमारे पास 2 1 एंड 5। अब ये हमारे पास मैट्रिक्स फॉर्म बन गई है। अब ये हमारे पास है ए मैट्रिक्स है, ये हमारे पास वेरिएबल्स वाला जो मैट्रिक्स जिसको हम बोलते हैं ये स्केलर का मैट्रिक्स है, और ये हमारे पास कौन सा मैट्रिक्स आ गया, मैट्रिक्स बी। इसको हम तीन मेथड्स से सॉल्व करके ये जो हमारे पास स्केलर एलिमेंट्स हैं उनकी वैल्यूज फाइंड कर सकते हैं। पहला है गॉस जॉर्डन मेथड, दूसरा है गॉस एलिमिनेशन, थर्ड है Cramer's rule. Gauss Jordan Gauss elimination method को हम डिस्कस कर चुके हैं अच्छे तरीके से। थर्ड है क्रामर रूल। क्रामर रूल भी हम में से बहुत से लोगों ने सॉल्व किया हुआ है, प्रैक्टिस भी की है, बट हम इस लेक्चर में कोशिश करेंगे कि इसको क्रामर रूल से जो है एक्सप्लेन करें इस एग्जांपल को, ताकि हमारा क्रामर रूल भी जो है अच्छे तरीके से हमें समझ आ जाए। अब गास जॉर्डन और गॉस एलिमिनेशन मेथड में क्या है, इसके डायगोनल एंट्रीज को हमने 1 करना है, और अगर गॉस एलिमिनेशन मेथड कर रहे हैं तो उसमें इस मैट्रिक्स को हमने अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में कन्वर्ट करना है और फिर हमें उससे A1, A2 और A3 की वैल्यूज फाइंड आउट हो जाएंगी आफ्टर कंस्ट्रक्टिंग ऑगमेंटेशन मैट्रिक्स। उसके बाद गास जॉर्डन मेथड जो है उसमें हमने इसको डायगोनल मैट्रिक्स में कन्वर्ट करके इसका रैंक फाइंड करना है। उसके बाद हमें जो है इसकी जो तीनों वैल्यूज हैं A1, A2 और A3 की वैल्यूज फाइंड आउट हो जाएंगी। अब हमने देखना है कि हम इसको क्रामर रूल के जरिए किस तरीके से वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं। ये हमारे पास जो कॉलम है ये A1 values का है, ये कॉलम A2 values का है और ये कॉलम्स A3 के जो कोएफिशिएंट्स की वैल्यूज हैं उनका ये कॉलम है। अब कॉरेस्पॉन्डिंग कॉलम से हमें A की वैल्यूज A1 की, A2 की और A3 की मिल सकती है। अब अकॉर्डिंग टू क्रामर रूल हम देखते हैं बाय यूजिंग क्रामर्स रूल। अब इसको क्रामर रूल को यूज करने के लिए क्या करते हैं, अकॉर्डिंग टू क्रामर रूल अब कैसे इसकी वैल्यू फाइंड की जाती है कि अगर हमने A1 की वैल्यू फाइंड करनी है तो A1 के कॉलम में ये जो B वाला कॉलम है इसको प्लेस करके उसके बाद हमने डिवाइड कर देना है इसके मॉड को इस A के मॉड में। अब क्रामर रूल के लिए हमें सबसे पहले A, अगर ये मैट्रिक्स हमारे पास A है, ये हमारे पास X है जिसको वेरिएबल्स का मैट्रिक्स बोलते हैं, और ये है हमारे पास B। अब क्रैमर रूल के लिए हमें क्या है सबसे पहले फाइंड करना कि A का मॉड जो है वो 0 के इक्वल तो नहीं है। 0 के इक्वल ना होगा तो ये हमारा जो है मॉड ये डिफाइन होगा और हम इसकी मॉड से हम वैल्यूज जो हैं वो फाइंड कर सकते हैं। सबसे पहले हमें ए मॉड फाइंड करना होगा। ए मॉड किसके इक्वल आएगा, 1 1 1 1 1 2 0 1 1 2 and 0। अब ये 3 बाय 3 मैट्रिक्स है। अब 3 बाय 3 मैट्रिक्स का मॉड किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं, या रो एक्सपेंशन से या कॉलम एक्सपेंशन से। हम फर्स्ट रो के साथ एक्सपेंड करेंगे। रो के साथ एक्सपेंड करते हैं तो क्या आता है, क्योंकि हमारे पास जब रो के अकॉर्डिंग या कॉलम के अकॉर्डिंग एक्सपेंड करते हैं तो हमारे पास जो इनके साइंस होते हैं वो साइन रूल जो है हम पहले अच्छे तरीके से डिस्कस कर चुके हैं कैसे फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे पहले जो है इसका वैल्यू, इसका साइन आएगा प्लस, हमने इस रो को और इस कॉलम को इग्नोर कर देना है, जो सब मैट्रिक्स है उसका हम लेंगे मॉड। अब ये 1 इधर आ जाएगा प्लस 1, मॉड लेंगे 0 1 2 एंड 0 का, क्योंकि सब मैट्रिक्स यही बच गए। फिर सेकंड इसको कर देंगे रिमूव, इसके बाद करेंगे सेकंड और सेकंड रो, फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम को, क्योंकि हमने रो एक ही रेफरेंस रखी है। अब इसमें एंट्री ये आ रही है, यहाँ पे सेकंड के लिए आएगा माइनस, ये 1, और उसके बाद ये जो चार एंट्रीज हैं मिलके जो मैट्रिक्स बना रही है सब मैट्रिक्स, इसका लेंगे मॉड 2 0 2 1 1 एंड 0। इसके बाद थर्ड वैल्यू आ जाएगी, अब इसको रिमूव कर देंगे। अब क्या करेंगे, इस रो को और इस कॉलम को इग्नोर कर देंगे, एंट्री हमारे पास आएगी ये, इसके साथ आएगा साइन प्लस का, प्लस का आ गया मेरे पास 1, सब मैट्रिक्स क्या बच जाएगा मेरे पास 2 0 1 2 2 0 1 2। अब ये किस तरीके से साइन भी लिख रहा हूँ और सब मैट्रिक्स का मॉड ले रहा हूँ, हम इससे पहले जो है रो एक्सपेंशन और कॉलम एक्सपेंशन जो मेथड है उसमें, अब ये किस तरीके से इसको रो एक्सपेंड कर रहा हूँ और कॉलम एक्सपेंशन का मेथड यूज कर रहा हूँ, ये हम इससे पहले जो रो एक्सपेंशन वाला और कॉलम एक्सपेंशन वाले लेक्चर में अच्छे तरीके से डिस्कस कर चुके हैं। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी काइंडली पहले वो वीडियो देखें ताकि आपको ये मॉड की एक्सपेंशन जो है वो समझ आ जाए। इसको एक्सपेंड कैसे करेंगे, 1 प्लस का 0 0 ज़ार 0 माइनस का फार्मूले वाला 2 1 ज़ार 2 माइनस का 1 2 0 ज़ार 0 माइनस 1 1 ज़ार 1 प्लस 1 2 2 ज़ार 4 माइनस 1 1 1 0 ज़ार 0 1 into minus 2 minus 1 into minus 1 plus 1 into 4।
1 को -2 के साथ मल्टीप्लाई किया -2, माइनस माइनस प्लस का 1 और प्लस का 4, प्लस 4 और प्लस 1 5, और ये -2 प्लस 1 और plus 4 5, plus minus minus 5 में से 2 माइनस किए 3 और साइन प्लस का, ये हमारे पास वैल्यू आ गई है ए मॉड की। अब ए मॉड जो है not equal to 0 है, इसका मतलब इसका जो मॉड है वो 3 के इक्वल होने की वजह से हम इसको क्रैमर रूल की मदद से फाइंड आउट कर सकते हैं। अब हमने ए मॉड फाइंड कर लिया है, हम अब इधर लिख लेंगे कि हमारे पास जो ए मॉड है वो इक्वल है 3 के। अब हमने फाइंड करनी है A1 की, A2 और A3 की वैल्यू। A1 की वैल्यू फाइंड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मॉड लेना पड़ेगा। एक रूल है या एक फार्मूला, उसको कहते हैं। फार्मूला क्या है, if we find the value of A1, A जो है इसका मॉड लेंगे, लेकिन मॉड कैसे लेना है, जौन सी हमने वैल्यू फाइंड करनी है उस कॉलम की जगह पे इस बी की वैल्यू लिखेंगे। मतलब अब हमने A1 की वैल्यू फाइंड करनी है तो यहाँ पे बी की वैल्यूज लिखेंगे 2, 1 एंड 5, और बाकी जो है A2 और A3 के कोफिशिएंट्स का जो कॉलम है उसको एज it is लिख देंगे 1 0 2 1 1 0, और इसको डिवाइड कर देंगे ए मॉड पे। ए मॉड किसके इक्वल है, 3 के, तो ये यहाँ पे आ जाएगा mod of 2 1 1 1 0 1 5 2 and 0 divided by 3, क्योंकि ए मॉड जो है वो हम फाइंड करके हटें किसके इक्वल है, 3 के। अब इसका मॉड कैसे लेंगे, 3 बाय 3 मैट्रिक्स का, ये हम बारहा डिस्कस कर चुके हैं। इसकी फर्स्ट रो को रेफरेंस रो रख के पहला साइन आएगा इसका प्लस का, तो उसके अकॉर्डिंग इस कॉलम और इस रो को इग्नोर करने के बाद ये हमारे पास सब मैट्रिक्स बचेगा। इसका लेंगे mod 0 1 2 and 0 minus 1, इस कॉलम को और इस रो को इग्नोर करने के बाद 1 1 5 0 1 1 5 एंड 0 प्लस का 1, इसके बाद ये 1 प्लस का, और सब मैट्रिक्स इस रो और कॉलम को इग्नोर करने के बाद 1 0 5 and 2 divided by 3 plus का 2, 0 0 are 0 minus 2 1 are 2 minus 1 0 1 are 0 minus 5 1 are 5 plus 1 2 1 are 2 minus 5 0 are 0 divided by 3।
2, 0 में से 2 माइनस किए -2, -1, 0 में से 5 माइनस किए -5, प्लस का 1 इंटू 2 माइनस 0 2 डिवाइडेड बाय 3। इसको सॉल्व किया तो 2 2 are 4, minus का माइनस माइनस प्लस का 5 और प्लस का 2 divided by 3, plus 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 7, 5 और 2 माइनस का 4, प्लस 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 5 और 2 7 डिवाइडेड बाय 3। 7 में से 4 को माइनस किया तो आ गया 3 डिवाइडेड बाय 3। इसका मतलब है आंसर क्या आ गया 1। ये है वैल्यू हमारी A11 की। A1 की वैल्यू किसके इक्वल आ गई हमारे पास 1। इसका मतलब A1 equal किसके आ गया 1 के। अब हमने वैल्यू फाइंड करनी है A2 की, तो A2 की वैल्यू फाइंड करने के लिए सेम वही मेथड, लेकिन अब क्या करेंगे, A2 का जो कोफिशिएंट वाला कॉलम है उसमें हम B की वैल्यूज पुट करेंगे और डिवाइड कर देंगे A mod पे, और बाकी तमाम जो कोफिशिएंट्स हैं उनका जो है कॉलम्स वो एज it is आ जाएंगे 1 2 एंड 1, और B matrix जो है उसकी वैल्यू है 2 1 एंड 5, 2 1 एंड 5, और A3 जो है कोफिशिएंट्स इसका कॉलम ये आ जाएगा 1 1। अब A3 के कोफिशिएंट्स का जो रो कॉलम है वो है 1 1 एंड 0। अब अगर इसको हम मॉड लेंगे 1 2 1 2 1 1 1 5 एंड 0, इसको डिवाइड कर देंगे ए मॉड पे, तो ए मॉड किसके इक्वल है 3 के। इसको एक्सपेंड करते हैं तो इसका मॉड कैसे लेंगे, फर्स्ट रो को रेफरेंस रख के 1 और सब मैट्रिक्स आ गया हमारे पास 1 1 5 एंड 0, माइनस का 2, सब मैट्रिक्स आ जाएगा मेरे पास 2 1 1 एंड 0, प्लस का 1, सब मैट्रिक्स आ जाएगा 2 1 1 and 5 divided by 3। 1 into 1 0 are 0 minus 5 minus 2 into 2 2 are 0 minus 1 plus 1 2 5 are 10 minus 1 1 divided by 3, 1 into minus 5 minus 2 into minus 1 plus 1 into 9 divided by 3, plus minus minus का 5 माइनस माइनस प्लस का 2 और प्लस का 9 डिवाइडेड बाय 3।
माइनस का 5 प्लस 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 का 11 divided by 3, 11 minus 5 equals 6 plus का डिवाइडेड बाय 3, 3 को 6 को जब हमने 3 पे डिवाइड किया, 6 को जब 3 पे डिवाइड किया आंसर आ गया 2। इसका मतलब ये किसके इक्वल है हमारे पास, AI2 के, A2 के इक्वल है हमारा ये आंसर। इसका मतलब A2 की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, 2। अब हमने फाइंड करनी है A3 की वैल्यू। सेम मेथड सेम तरीकाकार, सिर्फ A3 की जगह पे जो कॉलम है उसकी जगह पे B column रख देंगे, बाकी सारा एज it is, और डिवाइड कर देंगे A mod पे। क्या आएगा मेरे पास, 1 2 1 1 0 2, और A3 के कॉलम की जगह पे 2 1 एंड 5, 2 1 एंड 5। अब डिवाइड करना है इसको A mod पे, इसका मतलब 1 1 2 2 0 1 1 2 and 5 divided by A mod क्या है हमारे पास, 3, डिवाइडेड बाय 3। अब इसको एक्सपेंड करेंगे फर्स्ट रो के अकॉर्डिंग, तो 1 इंटू 0 1 2 5, ये मैं अब इसीलिए डायरेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैं बारहा इस चीज़ को डिस्कस कर चुका हूँ। माइनस का 1 2 1 1 and 5 plus 2 into 2 0 1 and 2 divided by 3। Expand करेंगे इसको, 1 0 5 0 minus 2 minus 1 into 10 minus 1 plus 2 into 4 minus 0 divided by 3। 1 into 0 minus 2 minus 2 minus 1 10 minus 1 9 plus 2 into 4 minus 0 4 divided by 3। Minus का 2 माइनस का 9 प्लस का 8 डिवाइडेड बाय 3। माइनस 2 और माइनस 9, माइनस 2 को माइनस 9 के साथ माइनस माइनस प्लस, ये बन गया माइनस का 11 और plus 8 divided by 3। Plus minus minus sign minus का 11 में से 8 माइनस किए माइनस का 3 और डिवाइडेड बाय 3, 3 को 3 पे डिवाइड किया, आंसर आ गया हमारे पास माइनस 1। इसका मतलब ये हमारा आंसर किस चीज़ का आया है, A3 का आंसर है ये। इसका मतलब है कि A3 हमारे पास आ गया माइनस 1। ये A1, A2 और A3 की वैल्यूज को पुट करेंगे हम इस इक्वेशन में। A1 की जगह पे आ जाएगा 1, into 1 2 and 1 plus A2 की जगह पे आ जाएगा 2 into 1 0 2, A3 है मेरे पास -1 1 1 and 0 equals किसके आना चाहिए, ये 2 1 एंड 5 के इक्वल आना चाहिए। ये है हमारे पास वैल्यूज V1 की, V2 की, V3 की, और ये वेक्टर्स V है, और ये हमारे पास स्केलर वैल्यूज हैं A1 की, A2 की, A3 की। अब अगर हम इसको देखें तो ये हमारे पास फॉर्म बन रही है A1 V1 plus A2 V2 plus minus का A3 V3 equals, ये वेक्टर V के इक्वल आ रही है। अब ये माइनस का साइन जो है इस वैल्यू A3 का है, जबकि ये फार्मूला है हमारे पास जो फार्मूले की वैल्यू है LinearCombination की। तो इससे हमें ये पता चलता है कि हमने ये जो वैल्यूज निकाली हैं ये इस वेक्टर v का LinearCombination है। क्या है ये? LinearCombination. जी तो मेरी कौम के नौजवानों, इस लेक्चर में हमने ये देखा है कि LinearCombination क्या होता है, किस तरीके से हम LinearCombination को फॉर्म करते हैं और किस तरीके से हम स्केलर एलिमेंट्स जो कि फील्ड से बिलोंग करते हैं, वेक्टर एलिमेंट्स जो वेक्टर स्पेस के एलिमेंट्स होते हैं, उनको मल्टीपल करके उनका हम जो LinearCombination है वो बनाते हैं।
codanics को सब्सक्राइब करें और ऐसे और लेक्चर्स सुनने के लिए यूट्यूब पर और गूगल पर mathematicswithcodanics सर्च करें। अल्लाह निगहबान।